नमस्कार साथियों, मैं निखिल शर्मा आप सबका आपके अपने परिवार SSC MAKER में हार्दिक स्वागत करता हूं। चलें जी, जल्दी जल्दी आ जाइए, इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दें जिससे इस सेशन का लाभ अन्य विद्यार्थियों को हो सके। आज मैं आपके सेशन में कुछ ऐसे क्वेश्चन लेके आया हूं जो आपके SSC के या जितने भी स्टेट लेवल के एग्जाम है उन सब के फेवरेट क्वेश्चन हैं। चलें जी, इसी के साथ बिना देरी किए हम सेशन का आगाज करते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। और आगे की तरफ बढ़ने से पहले आपको याद रखना है, SSC MAKER की टीम आपके लिए लेके आई है संकल्प बैच, और इस वाले बैच में ऑफर चल रहा है। ऑफर सीमित समय के लिए और ऑफर में ये वाला बैच आपको मात्र जो है 500 में मिल रहा है। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और वहां से आप ये वाला बैच परचेस कर ले। चले जी, सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ें और बनाने की कोशिश करें, इसका आंसर क्या होगा। चलें जी, देखिए यहां से क्या कह रहा है। इसने कहा दी गई श्रेणी को पूर्ण कीजिए। आपके सामने एक अल्फाबेट वाला, आप, आपके सामने क्या है, एक अल्फाबेट वाली आपकी सीरीज है। इस वाली सीरीज में आपको बताना है यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क है ना, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क जो है इसके स्थान पे क्या आएगा। याद रखना जब भी अल्फाबेट वाली सीरीज आती है ये कई पार्ट में जो है बटी होती है। करने का तरीका, हर पार्ट के पहले अल्फाबेट की कंपेयर पहले से, दूसरे की दूसरे से, तो तीसरे की तीसरे से करोगे तो देखो पहले लेटर की हर एल यहाँ पे यहाँ पे हर पार्ट का पहला लेटर ले लो। देखो ये पहला, ये पहला, ये। अब कंपेयर करने की कोशिश करो। देखो एस का नंबर 19, ओ का नंबर आपका क्या होता है, ओ का नंबर 15, तो देखो यहां पे कितना कम हुआ, 4 कम हुआ। ओ का नंबर 15 और के का नंबर 11 है, यहां भी क्या हो रहा है, 4 कम हो रहा है। के का नंबर 11 है, जी का नंबर 7, तो यहां भी 4 कम हो रहा है। देखो सेम सीक्वेंस आपका पहले लेटर बनेगा, सेम सीक्वेंस के अकॉर्डिंग पहला लेटर बनेगा, यहां भी 4 कम होगा। जी का नंबर क्या है, जी का नंबर आपका 7 है और 7 में से आपने 4 कम किया, 7 में से 4 गया आपका 3, 3 पे आपका बनेगा सी। चलो जी आगे बात करता हूं, दूसरे लेटर की कंपेयर करते हैं। देखो यहां से दूसरा लेटर क्या है, के, के से क्या बन रहा है, ओ, तो के का नंबर 11, ओ का नंबर 15, प्लस 4 हुआ। ओ से आप एस पे जाओगे, यहां भी प्लस 4 हो रहा है। एस से डब्ल्यू पे जाओगे, यहां भी प्लस 4, तो अगले वाला जो सेकंड लेटर होगा उसमें भी सीक्वेंस बनेगा किसका, प्लस 4 का। डब्ल्यू का नंबर आपका 23, 23 में 4 नंबर ऐड करोगे 23 और आज 4 27, 27 पे आपका 26 के बाद दोबारा से एबीसीडी स्टार्ट होती है, ए आएगा, सी ए आपका आ चुका। अब देखो तीसरे लेटर की कंपेयर करके देखो तीसरा लेटर क्या है आपका, तीसरा लेटर देखो, तीसरा लेटर है एच। देखो एच से क्या बन रहा है, डी, एच का नंबर क्या 8 और डी का नंबर 4, कितना कम हुआ 4। डी से आपका जेड बन रहा है, यहां पे 4 कम हो रहा है। जेड से आपका वी बन रहा है, यहां पे 4 कम हो रहा है। तो अगला वाला तीसरे वाला लेटर में सेम सीक्वेंस 4 कम होगा। तो देखो वी का नंबर 22 और 22 में से 4 गए आपका 18, 18 पे आपका क्या आता है, आर आता है। चलो जी अब लास्ट वाला लेटर देखो, यहां पे लास्ट वाला लेटर देखते हैं, लास्ट वाला लेटर क्या होगा। देखो आपका एम, एम से क्या बना क्यू, एम का नंबर तेरह और क्यू का नंबर सत्रह, चार बढ़ रहा है। देखो क्यू से क्या बन रहा है यू, चलो ये यहाँ पे, यहाँ पे भी चार बढ़ा। देखो वी से वाई बना, यहाँ पे भी चार बढ़ा, और वाई से आगे की तरफ चार लेटर जाओगे तो वाई से आगे की तरफ चार लेटर जाओगे तो क्या आएगा सी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, सी ए आर सी। क्या बना, सी ए आर सी बना। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। जब जब अल्फाबेट आपकी अल्फाबेटिकल वाली सीरीज आए, करने का तरीका ये होगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन सीरीज का क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे बताओ, इसका आंसर क्या होगा। देखो क्या कह रहा है, इसने कहा दी गई श्रेणी को पूर्ण कीजिए। नंबर सीरीज का क्वेश्चन आपके सामने, इसका आंसर मुझे बताएं क्या बनेगा। सीरीज क्या आपकी पंद्रह सत्ताईस बारह, क्वेश्चन मार्क आपका नाइन और आपका थर्टी थ्री। यहां पे जो क्वेश्चन मार्क है इसके स्थान पे आपको बताना क्या होगा। आपका सीरीज क्या है फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन के बाद आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद आपका क्वेश्चन मार्क है, ये वाला आपका बताना है, इसके बाद नाइन, नाइन के बाद आपका थर्टी थ्री। अब बात करते हैं छोटी छोटी मगर मोटी बातों की बात कर लेते हैं, शक्तिमान वाली थोड़ी सी। यहां से देखो आपका क्या है, पंद्रह से क्या बना सत्ताईस, नंबर आगे बढ़ रहा है, बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। सत्ताईस से बन रहा है आपका बारह, नंबर क्या हो रहा है, घट रहा है, कम हो रहा है ना, है ना। एक बार नंबर बढ़ा, एक बार नंबर कम हो, याद रखना जब जब आपका ऐसा सीक्वेंस बने, एक बार नंबर अप हो फिर डाउन हो, फिर अप फिर डाउन, तो यहां पे 99% केस में आपका डबल सीरीज का क्वेश्चन बनता है। तो ये क्वेश्चन आपका क्या है, ये चीजें जो मैं बता रहा हूं ना, इन्हें नोट डाउन कर लेना। यहां पे क्वेश्चन ये डबल सीरीज का है, और डबल सीरीज के क्वेश्चन में करने का तरीका क्या है, करने का एक तरीका होता है पहले पहले नंबर की कंपेयर एक नंबर छोड़ के दूसरे से। तो पंद्रह की कंपेयर एक बीच वाला नंबर छोड़ो, सत्ताईस इससे करो, पंद्रह से बारह बना, क्या सीक्वेंस है, माइनस दो, सॉरी कितना कम हो रहा है, एक सेकंड, माइनस तीन, कितना कम हुआ तीन। अब फिर से एक बीच वाला नंबर छोड़ो, मतलब क्वेश्चन मार्क छोड़ोगे, अगले पे कंपेयर करोगे तो बारह से नौ बन रहा है, यहां पे क्या है माइनस तीन का सीक्वेंस है, क्या है यहां पे माइनस तीन, लेकिन यहां पे क्वेश्चन मार्क पे तो आप गए नहीं, आपको क्वेश्चन मार्क पे जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी वाला आपका जो है डबल सीरीज बताई ना मैंने, तो हो सकता है आपका दूसरे वाले जो है दूसरी जो सीरीज चल रही है उससे आप यहां पे जाओगे, जो जो नंबर बच गए उनकी कंपेयर करो, तो देखो यहां से आप कहां जाओगे क्वेश्चन मार्क पे, और यहां से आप जाओगे यहां पे, आप यहां पे। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, सीरीज के क्वेश्चन में कोई ना कोई सीक्वेंस तो बनेगा ही। अब देखो 27 से लास्ट वाला नंबर देखो क्या है 33, मतलब कि 27 से 33 पे जाना है, इसका मतलब नंबर इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है। और देखो जो सीक्वेंस ऊपर था वही सीक्वेंस जो है नीचे आएगा दूसरी वाली में। सीक्वेंस ऊपर क्या था तीन का, तो तीन तीन क्या आएगा आपका, तीन तीन का सीक्वेंस बनेगा, और ऊपर माइनस है तो नीचे क्या होगा, इसका अपोजिट ले लो क्या प्लस, क्योंकि आप 27 से जब 33 पे जाओगे आगे की तरफ बढ़ोगे तो आपको अगर अगला नंबर चाहिए ये वाला, तो अगला नंबर कैसे आएगा, 27 में तीन जोड़ा, 27 और तीन क्या बनेगा 30 बनेगा, और 30 में अगला वाला नंबर तीन जोड़ोगे तो देखो 33 बन रहा है नहीं बन रहा है। तो यहां पे करेक्ट आंसर इसका क्या हुआ, ऑप्शन नंबर डी। अगर जो ये छोटी छोटी मगर मोटी बातें जो मैं आपको बताता हूं ना, ये अगर आप नोट डाउन कर लोगे ना तो आपके बहुत सारे डाउट सारे जो है ना क्लियर हो जाएंगे। यही तो लॉजिक है reasoning में आपका, और क्या लॉजिक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वर्ड वाला है, इसका आंसर मुझे बताओ, इसका आंसर क्या होगा। देखो इसने क्या कहा, इसने कहा उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं, जिस प्रकार देखो ये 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 आलू का जो रिलेशन तने से है, इन दोनों शब्दों का आपस में जो रिलेशन है, जो संबंध है, सेम रिलेशन सेम संबंध आपको बताना है इसका इससे किस इसका मतलब कि चने का किससे होगा। जिस प्रकार आलू का रिलेशन तना से है, आलू का रिलेशन तने से है, तो चना क्या होगा। तो देखा जाए आपने जो है अगर साइंस अच्छे से पढ़ी होगी, बायोलॉजी अगर अच्छे से पढ़ी होगी तो आपको याद होगा, मैंने पहले बताया था, याद रखना वर्ड वाले क्वेश्चन आज के टाइम में सबसे ज्यादा साइंस वाले आ रहे हैं, ठीक है, साइंस से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं reasoning में भी। तो देखो यहां से आलू अपने आप में क्या होता है, आलू अपने आप में आपने जरूर पढ़ा होगा, आलू को अपने आप में क्या होता है, तना। जिस प्रकार आलू तने वाले ग्रुप में आता है, उसी प्रकार चना जो है, चना किस वाले ग्रुप में आता है, चना एक प्रकार से क्या है मुझे ये बता दो, तो चना आपका जो होता है सीड होता है, चना आपका होता है बीज। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ, correct answer option number A होगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने, इसका आंसर मुझे बताओ क्या बनेगा। कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, देखो क्या कह रहा है, इसने कहा किसी कूट भाषा में रोज को लिखा जाता है I L H V, रोज को क्या लिखा जाता है, I L H, I L H V लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में आपको बताना है हैंड को क्या लिखा जाएगा। बताएं जी हैंड को क्या लिखा जाएगा, option number A, B, C या डी। देखिए करने का तरीका आपका अल्फाबेट कोडिंग का क्वेश्चन है, करने का तरीका क्या होता है, सबसे पहले जो वर्ड दिया वो लिखो। आपका वर्ड दिया रोज, आर ओ एस सी, इससे जो अगला वाला वर्ड बन रहा है इसके जस्ट नीचे लिख लो, इससे अगला वाला वर्ड बना आपका I L, I L H, इसके बाद आपका वी। अब कोडिंग डिकोडिंग में जितने भी मेथड है सारे मेथड जो है ना लगाने की कोशिश करो। पहला मेथड होता है फॉरवर्ड मेथड। फॉरवर्ड मेथड का मतलब क्या होता है, पहले लेटर की कंपेयर पहले से, दूसरे की दूसरे से, तीसरे से की तीसरे से। और आपका मेथड तब काम करेगा जब आपका वहां पे लॉजिक भी लग रहा हो। अगर देखो मैं पहले की पहले से कंपेयर करी, अगर आपने जो है ना ध्यान से क्वेश्चन को देखोगे, आर की कंपेयर जैसी आप आई से करोगे, आर की कंपेयर जैसी आपने आई से करी, आपके माइंड में तुरंत एक वर्ड क्रिएट हुआ होगा। क्या क्रिएट हुआ होगा आप मुझे बताना, कमेंट करके जरूर बताना क्रिएट हुआ या नहीं हुआ। आपके माइंड में क्रिएट हुआ होगा इंडियन Railway, और जैसे ही इंडियन Railway आपके माइंड में आया तो इसका मतलब क्या हुआ, ये एक दूसरे के अपोजिट लेटर है। क्या है, अपोजिट लेटर। जैसे ही दूसरे की दूसरे से लेटर से कंपेयर करी, जैसे ही आपने देखा एक साथ आपने देखा ओ और एल को, आपके माइंड में एक वर्ड क्रिएट हुआ होगा लव, क्रिएट हुआ ना, हुआ। और इसका मतलब जब ये वर्ड क्रिएट हुआ तो इसका एक सिंपल सा लॉजिक है, ये एक दूसरे के अपोजिट होगी। क्या होगी, अपोजिट होगी, सिंपल सा।
आप एस की कंपेयर एस से करी, जैसे ही आपने जो है एस के साथ एच देखा, आपके माइंड में एक वर्ड क्रिएट हुआ होगा, क्या? हाई स्कूल क्रिएट हुआ ना। और जैसे ही क्रिएट हुआ हाई स्कूल, इसका मतलब क्या हुआ, ये एक दूसरे के अपोजिट लेटर हुए। जैसे ही ई की वी से कंपेयर करी, आपने ई और वी को एक साथ देखा, आपके माइंड में क्रिएट क्या हुआ, क्या हुआ, यहां से आपके माइंड में क्रिएट क्या हुआ होगा, आपके माइंड में क्रिएट हुआ होगा यहां से इवनिंग, मतलब कि आपके ये भी एक दूसरे के अपोजिट। यहां पे फॉरवर्ड मेथड लग रहा है और लॉजिक फॉरवर्ड मेथड में क्या है, लॉजिक आपका फॉरवर्ड मेथड में क्या लग रहा है, लॉजिक आपका फॉरवर्ड मेथड में क्या लग रहा है, आपका जो है अपोजिट लेटर वाला लग रहा है। तो सेम मेथड किसमें लगा दो, हैंड में लगा दो। चलो जी H A N D, H A N D same method लगाते हैं। अपोजिट आपको क्या लिखना है, सारों का अपोजिट लेटर लेना है, अपोजिट लेटर लेना है। चलो जी यहां से लेते हैं। एच का अपोजिट याद है ना वर्ड, हाई स्कूल। एच जैसे देखा हाई स्कूल मतलब कि एस, ए से याद है ए टू जेड मतलब कि जेड, एन से याद है मैन मतलब कि एम, डी से याद है दूध वाला या माउंटेन ड्यू कर लो, दूध वाला लिख लो या माउंटेन ड्यू, उससे हमें याद है डी का अपोजिट लेटर क्या होता है, डी का अपोजिट लेटर होता है डब्ल्यू। तो इससे क्या बना S Z M W. Option number क्या है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, क्लियर है सबके। चलो जी वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने, इसका आंसर मुझे बताओ, इसका आंसर क्या बनेगा। क्वेश्चन को पढ़ते हैं। इसने कहा उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जैसी दूसरी संख्या पहली से संबंधित है और चौथी संख्या तीसरी से संबंधित है। अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं तो देखो इस वाले से आपका ये वाला, जिस प्रकार 6 से आपका 24 बना, 6 से 24 बना, जो लॉजिक आपने 6 से 24 बनाने में लगाया, जो लॉजिक आपने जो है 9 से 54 बनाने में लगाया, जो सेम लॉजिक आपको बताना है 12 से अगला वाला वर्ड क्या बनेगा। बताएं जी 12 से अगला वाला वर्ड क्या बनेगा। Option number A, B, C, D. चलो जी देखें यहां से बताएं क्या होगा, इसका लॉजिक क्या होगा। देखा जाए यहां से देखो क्या 6 से 24 कैसे बना, 6 चौक 24, तो यहां से देखो नौ छिंग क्या है, नौ छिंग चौवन, तो देखो दोनों अलग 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 आ रहे हैं, तो यहां पे देखो ये वाला लॉजिक तो लग ही नहीं रहा। डिफरेंस वाला देखो, डिफरेंस वाला भी नहीं लगेगा, डिफरेंस वाला भी लॉजिक नहीं लगेगा। बताएं सारे के सारे बच्चे बताएं यहां पे इसका आंसर क्या बनेगा। चलो आप और हम मिलके बात करते हैं, ठीक है, थोड़ी बात आप करो थोड़ी मैं करता हूं, ठीक है। अब याद रखना कभी भी आपके पास दो नंबर हो, अगर आपके पास दो नंबर हैं, अगर वे दो नंबर एक दूसरे से कट रहे हो, एक दूसरे से डिविजिबल हो, एक दूसरे से विभाजित हो, तो उन्हें जो है ना एक दूसरे से काट लिया करो। तो देखा जाए ये छह से छह जो है, छह से ये 24 पूरी पूरी तरह डिविजिबल है, क्या है, पूरी पूरी तरह डिविजिबल है, कट रहा है। अगर देखा जाए 9 से ये नंबर पूरा पूरा तरीके से आपका डिविजिबल है, ठीक है, पूरा पूरा कट रहा है, तो 12 से जो भी नंबर आएगा, 12 से जो भी नंबर आएगा वो डिविजिबल होना चाहिए, 12 से कटना चाहिए।
क्या आप मुझे बताओ क्या 12 से 88 कटेगा? क्या 12 के पहाड़े में 88 आता है? नहीं आता। आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ 12 के टेबल में क्या आपका जो है 12 के टेबल में 98 आता है? आप कहोगे सर नहीं आता। ठीक है, आपका 98 12 के टेबल में नहीं आता। आप मुझे बताओ क्या 12 के टेबल में 86 आता है? आप कहोगे सर नहीं आता। क्या 12 के टेबल में आपका जो है छियानवे आता है? बारह अट्ठे छियानवे, आप कहोगे सर बिल्कुल आता है। जो आपका आ रहा है, जो कट रहा है, तो यहां पे जो है डिविजिबल वाला रूल लग रहा है, तो करेक्ट आंसर क्या आएगा इसमें? करेक्ट आंसर आएगा सी। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छह, डिक्शनरी वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे बताओ, इसका आंसर क्या होगा? चलिए देखिए क्या कह रहा है, इसने कहा दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में लगाएं। आपके सामने क्या है, आपके सामने ये पांच वर्ण है, इनको सीक्वेंस में लगाना है ए बी सी डी के अकॉर्डिंग, मतलब कि ए ए बी सी डी में जो लेटर पहले आता है उसे पहले रखो, जो बाद में आता है उसे बाद में रखो। देखो बनाने का तरीका क्या है, अगर आपके पास ऐसे लेटर दिए हो, आपके पास जो भी लेटर दिए हो उनका स्टार्टिंग लेटर अगर सेम हो तो करने का तरीका क्या है, सारों में देखो जहां तक स्टार्टिंग पॉइंट से चीजें सेम नजर आ रही है वहां तक कट कर लो। देखो स्टार्टिंग पॉइंट से देखा जाए तो स्टार्टिंग पॉइंट में सब में एक ही चीज कॉमन है, क्या आपका एफ, एफ, तो आप एफ कट कर लो। इसके बाद जो बचा, जो चीज आपने कट कर ली उससे आपको कोई मतलब नहीं। अब अब देखो एफ के बाद क्या आ रहा, ए, ए का प्लेस वैल्यू आपकी एक, आर, आर की प्लेस वैल्यू 18, ए की प्लेस वैल्यू एक, आर की प्लेस वैल्यू 18, ए की प्लेस वैल्यू आपको एक है। अब देखो वन टू में सबसे पहले वन आता है या अट्ठारह आता है? आप कहो सर अट्ठारह, आप कहो सर वन आता है, तो वन वाले भी दो हैं। तो जब आपके एक ही जैसे नंबर के दो नंबर मिल जाएं, फिर से वही रूल अप्लाई करो कट वाला। देखो जहां तक इसमें चीजें आ रही हैं कॉमन वहां तक कट कर लो। तो जहां तक हमने जो है कट, कट करोगे कहां तक, एफ ए तक। यहां पे कहां तक कट करोगे, यहां पे कट करोगे एफ ए तक। यहां में देखो इसमें वाले में कौन से में कट करोगे, इस वाले में भी आप कट कहां तक करोगे, एफ ए तक। चलो जी एफ ए तक का आपने कट करा। अब देखो जहां तक आपने कट किया है, जहां तक आपने कट किया उससे उससे तो कोई मतलब नहीं। अगला देखो लेटर जो है एफ वा, एफ, एफ ए वाले में चेक करना है सिर्फ। देखो सी का नंबर आता है तीन, सी का नंबर तीन, एफ ए वाले में वी का नंबर बाईस या एफ ए वाले में एन का नंबर चौदह। आप मुझे बताओ वन टू में सबसे पहले तीन आता है, बाईस आता है या आपका चौदह आता है? आप कहोगे सर तीन आता है, इसका मतलब ये नंबर आएगा पहले नंबर पर। अब बाईस और चौदह में से मुझे बताओ कौन सा आएगा पहले, आप कहोगे चौदह, इसका मतलब ये नंबर दूसरा हुआ। इसके बाद आप देखो ये बाईस वाला आपका हुआ तीसरा नंबर, क्लियर। आप देखो अट्ठारह वाले भी दो हैं, अट्ठारह वाले भी दो हैं, तो अट्ठारह वाले में भी कट करो जहां तक common F R F R. इसके बाद आई आ रहा, आई का नंबर नौ, यू का नंबर इक्कीस। मुझे बताओ नौ पहले आता है इक्कीस पहले आता है? आप कहोगे सर नौ पहले आता है, इसका मतलब ये नंबर हुआ चार और ये वाला इक्कीस वाला नंबर हुआ पांच। तो देखो सीक्वेंस क्या बन के रेडी हुआ, पहले नंबर पर कौन सा आ रहा है, पहले नंबर पर पहले वाला, दूसरे नंबर पर पांचवें वाला, तीसरे नंबर पर तीसरे वाला, चौथे नंबर पर दूसरे वाला और पांचवें नंबर पर आपका चौथे वाला। पांचवें नंबर पर क्या आ रहा है, चौथे वाला। तो क्या सीक्वेंस है, एक पांच तीन दो चार, एक पांच तीन दो चार, ऑप्शन नंबर सी। पक्का एक क्वेश्चन डिक्शनरी से जरूर मिलेगा, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। क्लियर। चलें जी आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात आपका ब्लड रिलेशन से इशारे वाला क्वेश्चन है, पॉइंट वाला। चलिए देखिए इसने क्या कहा, इसने कहा यदि रमन जो है क्षितिज के पुत्र के पुत्र का भाई है तो रमन का क्षितिज से क्या संबंध है। ये आपसे पूछ क्या रहा है, रमन का क्षितिज से क्या संबंध है, मतलब कि रमन क्या लगता है। आपसे ये पूछना चाह रहा है कि रमन क्या लगता है क्षितिज का। चलें जी बताएं, यहां से देखो क्या कह रहा है। या तो यहां पे फैमिली ट्री बना लो या क्वेश्चन को जो है ना आप अपने ऊपर रख के सोचो, वहां से भी क्वेश्चन बना सकते हो। जैसे इसने कहा यदि रमन जो है, रमन कौन है, क्षितिज के पुत्र के पुत्र का भाई। देखो ये आपका, ये आपका कौन है, ये मान लिया जाए ये वाला आपका कौन है, क्षितिज है। यहां पे ऊपर कौन है, यहां पे आपका कौन है, यहां पे आपका जो है क्षितिज, ये आपका हुआ, ये आपका बॉक्स हुआ क्षितिज का, ये क्षितिज हुआ। क्षितिज के पुत्र का रमन कौन है, देखो यहां से इसने कहा क्षितिज के पुत्र, तो ये क्षितिज वाला बॉक्स है, इसका पुत्र कहां होगा, इसके जस्ट नीचे इसका पुत्र होगा, ये इसका हो गया भैया सन, ये इसका हो गया सन भैया। चलो जी आगे बात करते हैं, मान लिया ऐसा कोई, ठीक है, ये इसका सन हो गया। आगे कहा क्षितिज के पुत्र के पुत्र के पुत्र, भैया क्षितिज का बेटा ये है और इसके बेटे का, इसके बेटे का बेटा, इस वाले का बेटा मान लिया कोई भी होगा, कोई भी ये मान लिया ये हुआ, और इसके बेटे का कौन है, इसके बेटे का भाई, इसके बेटे का भाई कौन है, इसके बेटे का भैया ये भाई है, कौन है ये भाई है रमन, ये भाई कौन है, रमन है, इसके बेटे का भाई कौन है, रमन है। तो ये आपने फैमिली ट्री बना लिया, समझ में आ गया। अब देखो आपसे पूछ रहा है रमन क्या लगता है, आप मुझे बताओ रमन क्या लगता है। देखा जाए रमन और ये आपस में भाई भाई हैं, जब इस क्वेश्चन मार्क का पिता ये है, इस क्वेश्चन मार्क का पिता अगर ये है तो रमन का पिता कौन हुआ, रमन के फादर कौन हुए, रमन के फादर आपके ये हुए, रमन के फादर ये वाला बॉक्स हुआ, और इसके फादर इस इस बॉक्स के फादर कौन हुए, ऊपर वाला, कौन आपका जो है इस बॉक्स का फादर कौन हुआ, ऊपर वाला। तो यहां पे देखो क्षितिज का पिता, आप मुझे बताओ रमन के फादर ये वाला बॉक्स वाला व्यक्ति और इस वाले बॉक्स के पिता कौन है, इसका पिता आपका क्षितिज, मतलब कि रमन के फादर के फादर, रमन के फादर का फादर कौन है, क्षितिज है। इसका मतलब देखा जाए क्षितिज तो क्या लगेगा, क्षितिज लगेगा दादा, क्षितिज दादा लगेगा, ग्रैंडफादर लगेगा, और रमन क्या लगेगा, पोता लगेगा, ग्रैंडसन लगेगा। आपसे यही तो पूछ रहा था रमन क्या लगता है क्षितिज का, रमन जो लगेगा क्षितिज का क्या लगेगा, पोता लगेगा, ठीक है, ग्रैंडसन लगेगा। करेक्ट आंसर ए। समझ में आया। चलो जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर आठ।
चलें जी, इस वाले क्वेश्चन को बनाएं, ध्यान से देखें और बनाने की कोशिश करें। इसने कहा भिन्न अक्षर समूह को चुने। आपके सामने चार ऑप्शन है, क्या है आपके सामने? चार ऑप्शन है। इन चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिनमें आपस में कोई ना कोई रिलेशन है। सबसे डिफरेंट वाला आपको बताना है, सबसे अलग वाला कौन सा है। चलिए जी बताएं इसका आंसर क्या है। अगर क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे ना, रेगुलर प्रैक्टिस करोगे, रोज डेली क्लास में आओगे, क्वेश्चन देखते ही बनेंगे reasoning के। देखा जाए यहां से देखो, आप देखो ध्यान से देखो, अगर मैं पहले वाला और तीसरे वाले लेटर की कंपेयर करूं, पहले वाला और तीसरे वाला लेटर आपने अगर देखा ध्यान से तो देखो ये दोनों लेटर एक दूसरे के क्या है, ये दोनों लेटर एक दूसरे के अपोजिट है। ए टू जेड याद आया होगा तुरंत आपको। जैसे ही आपने दूसरा और चौथा लेटर एक साथ देखा, आपके माइंड में डी और डब्ल्यू को देखते ही आपके माइंड में दूध वाला या माउंटेन ड्यू आया होगा, मतलब कि ये दोनों लेटर भी एक दूसरे के अपोजिट है। ठीक है, पहला और तीसरे वाला लेटर अपोजिट और दूसरे और चौथे वाला लेटर अपोजिट। अगर मैं इसमें बात करूं, देखो यहां से अगर मैं बात करूं एन और एम की, पहले लेटर तीसरे लेटर की बात करूं, जैसे ही आपने एन के साथ एम देखा आपके माइंड में क्रिएट हुआ मैन, और जैसे ही मैन क्रिएट हुआ इसका मतलब ये दोनों लेटर एक दूसरे के अपोजिट है। जैसे ही आपने जो है आपने जो है आपने क्या काम किया, दूसरा और चौथा लेटर देखा, ओ के साथ जैसे ही आपने एल देखा आपके माइंड में क्रिएट होगा लव। आपके माइंड में कौन सा वर्ड क्रिएट हुआ होगा, लव, इसका मतलब ये आपका लेटर अपोजिट है आपके ये वाले भी। अगर यहां से देखा जाए, यहां से बनाता हूं इस वाले को, यहां से बना के देखते हैं, आप देखो क्या है आपका है ई जी वी आपका टी। जैसे ही आपने जो है पहले और तीसरे वाला लेटर देखा, पहला और तीसरा, आपके यहां पे ई और वी एक साथ देखा, आपके माइंड में तुरंत क्रिएट हुआ वर्ड इवनिंग, मतलब कि दोनों लेटर एक दूसरे के अपोजिट है। जैसे ही आपने दूसरा और चौथा लेटर देखा जी टी, तो आपके माइंड में क्रिएट हुआ होगा जी टी रोड, ये भी अपोजिट है। अभी तक देखा जाए नीचे के तीनों ऑप्शन में पहले और तीसरे लेटर अपोजिट है और दूसरा और चौथा लेटर अपोजिट है। लेकिन अगर मैं पहले ऑप्शन में देखूं, आप अगर मैं यहां पे पहले ऑप्शन में देखूं T U G, T U G और डी, यहां से देखो पहला और तीसरा लेटर तो जीटी रोड बिल्कुल पहला और तीसरा लेटर तो अपोजिट है, लेकिन यू और डब्ल्यू डी आपने जैसे देखा तो ये दोनों आपके अपोजिट लेटर नहीं है। अगर देखा जाए यू का अपोजिट लेटर होता है फोर से एफ होता है और डी का अपोजिट लेटर है दूध वाला या माउंटेन ड्यू से डब्ल्यू, तो आपका सबसे डिफरेंट क्या हुआ, ए हुआ। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, क्लियर है। चलो जी आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ आपके सामने है, लड्डू रसगुल्ला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी जल्दी इसका कमेंट सेक्शन में आंसर करें, क्या आंसर होगा। लड्डू रसगुल्ला क्वेश्चन है, जिसको लड्डू पसंद है उसके लिए लड्डू और जिसको रसगुल्ला पसंद है उसके लिए रसगुल्ला क्वेश्चन। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ लो पहले। इसने कहा निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लेने पर दी गई आकृति पूर्ण होगी। इसके कहने का मतलब यह है, यहां पे जो क्वेश्चन मार्क है, यहां पे जो क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह इसके स्थान पे आप कौन सी फिगर लोगे, option number A B C D, कौन सी फिगर लोगे जिससे ये फिगर आपकी पूरी कंप्लीट बन जाए।
नॉन वर्बल वाला क्वेश्चन देखते ही दो सेकंड में बनना चाहिए, क्योंकि यही वो क्वेश्चन है जिससे हमें टाइम बचाना है और जो बड़े क्वेश्चन है उन पर लगाना है। चलो जी यहां से फिगर कंप्लीट करते हैं। तो फिगर कंप्लीट कैसे होगी, देखो फिगर कंप्लीट होगी आपकी ये ऐसे, ये ऐसे जाएगा, ये ऐसे, इसके बाद ये आपका बीच वाला ऐसे, इसके बाद आपका ये वाला, आपका ये वाली फिगर आपकी ऐसे, और ये वाली फिगर आपकी बिल्कुल ऐसे। तो देखो सेम आपका कौन सा बनता हुआ नजर आ रहा है, सेम आपका देखो कौन सा है। देखो इस पहले वाले में तो देखो यहां पे जो है, यहां पे डंडा दिया है, इसका मतलब क्या हुआ, ये तो है ही नहीं। दूसरे वाले में भी डंडा दिया है, ये भी नहीं। चलो जी तीसरे वाला चेक करते हैं, आपके दो हैं। देखो ये वाला, देखो बड़े वाला तो देखो ये वाला, बड़े वाला ये रहा, इसके बाद देखो छोट, यहां से देखो आपका देखो ए ये और ये वाला भी बनेगा ना, ये पूरी फिगर बनेगी, ए ये वाला, ये वाला हमने छोड़ दिया था, ये वाला पूरा फिगर बनेगा ए ये वाला। तो देखो कौन सा आपको दिख रहा है, कौन सा आपका दिख रहा है, कौन सा बनेगा, कौन सा बना रेडी, रेडी कौन सा बन रहा है। यहां पे देखो नौ का बिल्कुल सी बन रहा है, बिल्कुल सी आपका बिल्कुल करेक्ट बन रहा है। नाइन का आंसर देखो कितने आपके हैं, एक दो, कितने हैं एक दो, जबकि इसमें कितने एक दो तीन, तीन नहीं है यहां पे दो हैं, तो करेक्ट आंसर क्या होगा सी। तो लड्डू रसगुल्ला क्वेश्चन का आंसर नौ का क्या होगा, सी हो गया। चले जी इसके बाद कतई जहर वाला क्वेश्चन आपके सामने, कतई जहर, इसका नाम क्या दिया है हमने, कतई जहर वाला क्वेश्चन, मतलब कि सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन। और सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है कतई जहर वाला क्वेश्चन, जिसे देख के बच्चे घबराते हैं, लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है। जब भी कतई जहर वाला मतलब कि सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन आए तो जब भी लेफ्ट या राइट लेना हो तो आपको यूज करना है लेफ्ट हैंड। और लेफ्ट हैंड कैसे यूज करना है, लेफ्ट या राइट लेने के लिए आपको लेफ्ट हैंड यूज करना है। लेफ्ट हैंड की ये जो मिडिल वाली फिंगर है ना, मिडिल वाली फिंगर उधर रखो जिधर उस व्यक्ति का फेस हो, जिधर वो देख रहा है। और याद रखना राइट का मतलब हथेली का मतलब राइट होगा और नाखून का मतलब लेफ्ट। और बायां हाथ का खेला, सारा खेला आपका बाएं हाथ का होगा इसमें। चलो जी देखो बनाने का तरीका क्या होगा, एक एक लाइन पढ़ो और बनाने की कोशिश करो। इसने कहा सात लड़के कौन है, ए से लेके जी तक, और एक पंक्ति में खड़े हैं, ठीक है, एक पंक्ति में खड़े हैं, लेकिन उसने पूरे क्वेश्चन में यह नहीं बताया कि उनका फेस किस साइड में है। सात लड़के जो है एक लाइन में खड़े हैं, एक पंक्ति में खड़े हैं, लेकिन उसने ये मेंशन नहीं किया कि उनका फेस किस साइड है। याद रखना जब भी किसी क्वेश्चन में ये मेंशन ना करे कि आपका फेस किस साइड है, तो आपको फेस अपने साइड, अपने पास से सबका फेस किस साइड में मानना है, नॉर्थ में मानना है। किधर मानना है, नॉर्थ। और नॉर्थ कहां होता है, ऊपर की साइड। कहां होता है, ऊपर की साइड। अब देखो क्वेश्चन बनाने का तरीका, आप क्वेश्चन को जो है सात व्यक्ति, सात लड़के के लाइन में आप जो है लाइन पर कब क्वेश्चन बनाओगे, ऐसे लाइन पे कब क्वेश्चन बनाओगे, जैसे सात व्यक्ति हैं।
एक दो तीन चार पांच छह सात, ये ऐसी लाइन खींच के क्वेश्चन बनाने बनाते हो तब जब पूरा क्वेश्चन पढ़ने पर आपको किसी ना किसी एक व्यक्ति की फिक्स जगह पता चल जाए कि ये वाला व्यक्ति यहां बैठेगा, तब क्वेश्चन लाइन पे रख के बनाओ, अदरवाइज क्वेश्चन बेसिक से बना लो, बिना लाइन के कोई इशू नहीं है। अगर आप पूरा क्वेश्चन में पढ़ोगे, पूरे क्वेश्चन में कहीं भी एक भी व्यक्ति की फिक्स जगह नहीं पता कि ये वाला व्यक्ति बीच में बैठा है या यहां पे लेफ्ट वाले छोर पे बैठा है या राइट वाले छोर पे बैठा है, तो जब भी आपकी इस पूरे क्वेश्चन में कोई कंफर्म पोजीशन पता नहीं है तो क्वेश्चन को बेसिक से बनाओ, बेसिक बिना लाइन के। अब देखो क्वेश्चन बनाने का तरीका, सबका फेस किधर करोगे, सबका फेस करोगे, मेंशन नहीं करा तो नॉर्थ की तरफ। अब देखो क्वेश्चन बनाते हैं, इसने कहा इधर से क्वेश्चन बनाओ, इसने कहा एफ के ठीक बाएं कौन बैठा है, डी, मतलब कि एफ के लेफ्ट में कौन है, डी। देखो एफ के कहां, एफ के आपके लेफ्ट में कौन है, डी। तो देखो एफ ये रहा, और देखो सबका फेस मैंने कहां बताया, नॉर्थ की तरफ, ऊपर की तरफ। और मैंने अभी बताया जब भी लेफ्ट या राइट लेना तो लेफ्ट हैंड का कंसेप्ट कहां, एस इस पे, जिस पे जिससे लेफ्ट या राइट के है ना उस पे रखो। और देखो लेफ्ट हैंड की मिडिल वाली फिंगर ऊपर की तरफ, और लेफ्ट का मतलब होता है नाखून की साइड, मतलब कि इस साइड एफ से जस्ट इस साइड कौन बैठा है, एफ से जस्ट इस साइड आपका कौन है, डी। तो यहां पे आपका एफ बैठा है और यहां पे इससे जस्ट इस साइड कौन बैठा है, डी। तो दो व्यक्ति बैठ गए। अब आपको वो लाइन लेनी है जिसका रिलेशन आपके पास जो दो वैल्यू है ना, दो लेटर, इनसे रिलेटिव लाइन लेनी है, बाकी लाइनों को स्किप करना। बनाने का तरीका है जल्दी। चलो जी आगे बात करते हैं। ए जी के ठीक बाएं बैठा है, आपके पास जो है ना आपका ना तो ए का ना जी का कोई रिलेशन, डी से ना एफ से, लाइन छोड़ दो। अगली वाली लाइन पे चलते हैं। ई जी के बीच में दो लड़के हैं, इस वाली लाइन को भी छोड़ दो, आपका ना तो ई का ना जी का, डी या एफ से कोई रिलेशन नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अगली वाली लाइन पे चलते हैं। इसने कहा डी और जी के बीच में, देखो इसने कहा डी और जी के बीच में कौन बैठा है, बी, मतलब कि डी और जी के दोनों के बीच में कौन आएगा, बी। यहां से अगर देखो देखा जाए अगर डी के इधर जी लोगे तो ऑलरेडी इनके बीच में एफ आ जाएगा, इसका मतलब कंफर्म है जी आपका इस साइड होगा और इन दोनों के बीच में कौन होगा, आपका बी होगा, आपने बी बैठा लिया। अब देखो जो जो लाइनें छोड़ी हुई हैं उन लाइनों को पकड़ते हैं और क्वेश्चन को बनाते हैं। इसने कहा, आप देखो पहली लाइन क्या छोड़ी थी, ये ए जो है कहां बैठा है, जी के ठीक बाएं, जी के लेफ्ट में आपका ए है, तो जी पे ऐसे रखोगे ऊपर की तरफ देखा, लेफ्ट का मतलब नाखून की साइड, इस साइड आपका कौन बैठा है, इस साइड आपका बैठा है ए। चलो जी अभी तक पांच बंदे बैठ चुके, दो बंदे और बैठाने आपको। अगली वाली लाइन में कहा है देखो ई जो है, ई और जी, ई और जी के बीच में दो लड़के हैं, ई और जी के बीच में दो लड़के हैं, तो देखो ये आपका जी रहा, जी ये रहा, इसका मतलब ई कहां होगा, एक दो, ये दो लड़के बीच में हो गए, यहां पे एक लड़का होगा और यहां पे कौन बैठा है, ई। अब देखो कितने लड़के हो गए, एक दो तीन चार पांच छह सात, जो बच गया उसकी एक ही जगह बची है। देखो कौन बचा, सी बचा, तो सी को यहां बैठा लो। आपका पूरा सीक्वेंस बन के रेडी हो गया। आपसे पूछ क्या रहा है क्वेश्चन में, देख लो, अब क्वेश्चन बना लो। अब देखो पूछ क्या रहा है क्वेश्चन में, आपसे पूछ रहा है ठीक बीच में कौन खड़ा है, सात में से आपको यह बताना है बिल्कुल मिड में कौन है। तो सात बंदे हैं ये, तो इसका मतलब तीन इधर के खत्म कर लो, तीन इधर के खत्म कर लो, तो बिल्कुल मिड में देखा जाए कौन बैठा है, जी बैठा है। Option number C, left hand. देखो बाएं हाथ का खेला था, सारा सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन बाएं हाथ का खेला था, तो करेक्ट आंसर क्या बना इसका, जी बना। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं। इससे पहले आपको याद रखना है SSC MAKER की टीम आपके लिए लेके आई है संकल्प बैच 2023 के लिए, और इस वाले बैच में ऑफर चल रहा है, ऑफर सीमित समय के लिए है, और ऑफर में ये वाला बैच आपको मात्र 500 में मिल रहा है। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और वहां से आप ये वाला बैच परचेस कर ले। चलें जी, इसके बाद मिसिंग नंबर का क्वेश्चन आपके सामने, इसका आंसर मुझे बताएं। देखो क्या कह रहा है, इसने कहा लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, फाइंड द मिसिंग नंबर आपको बताना है। यहां पे क्वेश्चन मार्क है, इसका आंसर मुझे बताएं क्या होगा इसका आंसर। देखिए याद रखना जब भी मिसिंग नंबर का क्वेश्चन आए, पहला आपका क्या होगा, पहली अप्रोच आपकी होगी सबसे बड़ा नंबर देखो कहां बन रहा है। देखो सबसे बड़े नंबर ये बन रहा तो आपका इधर बन रहा है सबसे बड़ा नंबर। याद रखना जब जब आपका सबसे बड़ा नंबर इधर बनता है इधर की साइड, तो इससे पहले जितने भी नंबर आ रहे हैं उन नंबरों के यूज से आप बड़ा वाला नंबर, ये वाला नंबर बनाने की कोशिश करो। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सिंपल हुआ, आप देखो यहां से क्या काम करोगे, ये वाला नंबर बनाने की कोशिश करो शुरू के दो नंबर से। अगर आप शुरू के दो नंबर को ध्यान से देखोगे, देखो अट्ठाईस और अट्ठावन, देखो 28 से अट्ठावन कैसे बना। अगर मैं एक काम करूं यहां से ये वाला नंबर बनाने का तरीका क्या होगा, 28 दूनी क्या होता है, 28 दूनी छप्पन, इसके नजदीक ले जाओ, 28 दूनी छप्पन और छप्पन में आप दो जोड़ दोगे, छप्पन और दो क्या बना आपका, छप्पन और दो अट्ठावन बन गया। चलो जी यहां से देखो ये वाला नंबर कैसे बना होगा, देखो एक दूसरे से बन रहे हैं, यहां पे जो है लॉजिक क्या लग रहा है, एक दूसरे से अगला नंबर बन रहा है, इधर की साइड बन रहा है। देखो अट्ठावन में कैसे बना, अट्ठावन की दो से गुणा करो, अट्ठावन दूनी एक सौ सोलह, एक सौ सोलह में अपने पास से दो जोड़ोगे तो आपका क्या बन के रेडी हुआ, एक सौ अट्ठारह। बना या नहीं बना? आप कहोगे सर बिल्कुल बना। चलो जी सेम लॉजिक से बनाते हैं, सेम लॉजिक देखो इसमें भी लग रहा है। देखो ये वाला नंबर कैसे बन रहा है, कैसे दो से गुणा करके दो जोड़ दो, दो से गुणा करके दो जोड़ोगे, इक्कीस दूनी बयालीस और बयालीस और दो चवालीस। चलो जी इस वाले नंबर से ये वाला नंबर कैसे बन रहा है, दो से गुणा करो और दो ही इसमें जोड़ दो अपने पास से। चलो जी चवालीस दूनी आपका क्या होता है, 44 टू जा आपका 88 होता है, और इसमें दो ऐड करोगे क्या बना आपका 90, 90 बन रहा है नहीं बन रहा है? आप कहोगे सर बिल्कुल बन रहा है। चलो जी सेम लॉजिक यहां से लगा के देखते हैं। यहां से देखो ये वाला नंबर कैसे बन रहा है, गुणा दो प्लस दो, क्या गुणा दो प्लस दो, तो अगले वाला नंबर भी कैसे बनेगा, अगले वाले नंबर भी गुणा दो और प्लस दो करके बनेगा। मतलब कि क्या हुआ, 96 में दो से गुणा करो और जो भी नंबर आए उसमें आप क्या काम करोगे, प्लस दो। चलो जी दो छिक्का बारह का दो, एक कैरी, दो नंबर अट्ठारह एक उन्नीस, एक सौ बानवे प्लस दो, एक सौ बानवे में दो जोड़ा एक सौ चौरानवे, वन नाइन फोर बना। इसका मतलब क्या हुआ, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो गया। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका क्या है, बारह, ऑर्डर रैंकिंग का क्वेश्चन है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो और बनाने की कोशिश करो। इसने कहा पैंतीस बच्चों की एक कक्षा में एक क्लास है उसमें टोटल स्टूडेंट कितने, 35। चलो जी आगे बात करते हैं। इसने कहा आरव की रैंक शीर्ष से छठे स्थान पे है। आरव जो है आगे से, आरव जो है आगे से मतलब कि आरव की अपर पोजीशन, मतलब कि आगे या ऊपर कह सकते हो, आगे से या ऊपर, ठीक है। यहां पे आरव की आगे से जो पोजीशन है कौन से नंबर है, छठा नंबर। और आगे इससे अगली लाइन को ध्यान से पढ़ना। इसने कहा रोनी जो है, रोनी कहां है, आरव से सात रैंक नीचे। रोनी कहां है आपका, आरव से सात रैंक नीचे। तो देखो ये ऐसे हैं यहां पे रैंक, यहां पे देखा जाए आरव की रैंक जो है शीर्ष से कौन से नंबर पे है, छठे नंबर है। ऊपर से देखो, ऊपर से यहां पे मान लिया, यहां पे क्या है, यहां पे अपर पोजीशन कौन सी है, छठी। ये छठी पोजीशन किसकी है, ये है आपकी आरव की। किसकी, आरव की पोजीशन है, ठीक है, ये है आपकी आरव की पोजीशन। इसने कहा रोनी से सात नंबर नीचे है, इसका मतलब रोनी इससे सात नंबर, एक दो तीन चार पांच छह सात, मतलब कि रोनी की यहां से पोजीशन, अपर पोजीशन रोनी की क्या होगी, यहां पे इससे सात नंबर, तो क्या सात नंबर नीचे है, तो यहां से देखो छह और सात क्या हुआ आपका तेरह। तो यहां पे जो है रोनी, यहां पे रोनी की जो पोजीशन है अपर पोजीशन आ गई तेरह, तो रोनी की नीचे से आपको बतानी है, रोनी का नीचे से नंबर बताना है, रोनी की लोअर पोजीशन आपको बतानी है क्या होगी रोनी की, सॉरी हाँ जी रोनी की लोअर पोजीशन। याद रखना एक ही व्यक्ति की, अगर एक ही व्यक्ति की दोनों पोजीशन ज्ञात हो तो आप टोटल व्यक्ति निकाल सकते हो। तो टोटल बराबर क्या होगा, टोटल जिनका 23 आ रहा है सारे के सारे करेक्ट हो, टोटल बराबर बराबर आपका क्या होगा, रोनी की ऊपर से या आगे से पोजीशन प्लस रोनी की पीछे से पोजीशन, मतलब कि लोअर पोजीशन, और माइनस क्या होगा, वन होता है। टोटल स्टूडेंट इसने शुरू में दिए थे कितने, टोटल स्टूडेंट है 35, और रोनी की आगे से मतलब कि अपर पोजीशन अभी निकाली 6 में 7 जोड़ के 13, कितना 13, और प्लस आपका रोनी की नीचे से लोअर पोजीशन आपको बतानी है। देखो यहां से 13 में से एक गया आपका क्या बचेगा 12, 12 प्लस आपका क्या बचा, इधर आपका आया 12, और प्लस रोनी की जो है आपकी लोअर पोजीशन बतानी, यहां पे 35, जोन सी पोजीशन बतानी है वो एक तरफ, बाकी का सारा एक तरफ। तो ये रोनी की लोअर पोजीशन एक तरफ रख लो, बाकी सारे को एक साइड ले आओ। देखो जिसके सामने कोई सिंबल नहीं उसका मतलब ये प्लस का सिंबल, जिसके सामने कोई भी सिंबल नहीं, देखो ये प्लस वाला इधर जाके क्या होगा, माइनस होगा, 35 माइनस क्या होगा, 12 होगा, और यहां से रोनी की लोअर पोजीशन आ जाएगी। देखो पांच में से दो गया क्या बचा तीन, और तीन में से एक गया आपका दो, तो रोनी की लोअर पोजीशन मतलब कि रोनी नीचे से कौन सी कंडीशन पे है आपका, कौन से नंबर 23, ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, करेक्ट आंसर। चलिए जी इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लड्डू रसगुल्ला क्वेश्चन फिर से आपके सामने है, इसका आंसर मुझे बताओ, इसका आंसर क्या बनेगा। मिरर इमेज वाला क्वेश्चन है, ध्यान से देखो। इसने कहा दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए।
आपके सामने जो फिगर है ना, इसका मिरर इमेज बताओ जल्दी क्या होगा, दो सेकंड में आंसर चाहिए। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। याद रखना जब भी मिरर इमेज का क्वेश्चन आए, करने का तरीका क्या होगा, तीन स्टेप आपको याद रखना है, तीन कंडीशन। पहली कंडीशन याद रखो, जब भी मिरर इमेज का क्वेश्चन होता है तो ऊपर की और नीचे की कंडीशन कभी चेंज नहीं होती, मतलब कि आपकी अपर पोजीशन, जो कोई भी फिगर हो उसकी अपर पोजीशन और उसके नीचे की लोअर पोजीशन कभी भी चेंज नहीं होगी आपका मिरर इमेज में। ठीक है, क्या होगा, मिरर इमेज में आपकी चेंज नहीं होती। आपकी चेंजिंग पोजीशन क्या है, मिरर इमेज में जो चीज होता है, लेफ्ट वाली चीज किसमें बदल जाती है, राइट में, और राइट वाली चीज किसमें बदल जाती है, लेफ्ट में। और तीसरी सबसे खास वाली बात, जहां पे मिरर लगा है ना, सबसे पहले जो इमेज बनेगी उसकी बनेगी। जैसे यहां पे मिरर देखो किसके नजदीक लगा है, जिसके नजदीक, पांच के नजदीक लगा है, तो सबसे पहले इधर जो मिरर, इधर जो इमेज बनेगी सबसे पहले फाइव की बनेगी। और कैसे ये नंबर ऐसे है ना, तो देखो लेफ्ट का राइट ऐसे पूरा पलट जाएगा। तो जैसे ही आपका पांच पलटेगा, जैसे ही आपका पांच पलटेगा तो देखो पांच कैसे बनता नजर आएगा, पांच बनता नजर आएगा कुछ इस तरीके से। टी देखो कैसे पलटेगा, टी पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, टी ऐसे क्या ऐसे रहेगा। थ्री देखो ऐसे पलट जाएगा तो देखो थ्री कैसे बनेगा, कुछ ऐसे बनेगा। डब्लू पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, चाहे पलट लो ऐसे पलटो लेफ्ट का राइट में, डब्लू पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। वन पे इफेक्ट जरूर पड़ेगा, ये ऐसे इधर निकल जाएगा। जेड पे इफेक्ट भी पड़ेगा, जेड आपका कैसे बनता नजर आएगा, जेड आपका कुछ इस तरीके से बनता नजर आएगा, जेड इस तरीके से बनता नजर आएगा। इसका मतलब देखो तेरह में आपको क्या नजर आ रहा है, देखो सेम फिगर देखो आपका क्या है, ये आपकी देखो ये बन रही सेम, इसके बाद देखो ये आपकी सेम, ये आपकी सेम, ये आपकी सेम, ये आपकी। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, बी आपका करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, क्लियर है। चलो जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। क्वेश्चन नंबर चौदह, अर्थमेटिकल reasoning, बड़ा ट्रेंडिंग में है आजकल reasoning में आपकी अर्थमेटिकल reasoning. क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो और ध्यान से पढ़ने के बाद बनाओ। यहाँ पे अर्थमेटिकल reasoning एक टाइप से मैथ के ही क्वेश्चन होते हैं, कुछ डिफरेंट वाले क्वेश्चन जो आपके reasoning में पूछे जाते हैं। इसका आंसर मुझे दो, यहां से ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना। अच्छा, अच्छे वाला क्वेश्चन है, बड़ा लॉजिक है क्वेश्चन में। इसने कहा दो संख्या है ए और बी, ए और बी ऐसी है कि क्या क्या कहा, ए के तीन परसेंट, ए का तीन परसेंट मतलब कि जहां पे का या ऑफ वर्ड आ जाए उसका मतलब होता है मल्टीप्लाई। ए का थ्री परसेंट, तो यहां पे परसेंटेज भूल जाओ इस क्वेश्चन में, ए इंटू क्या होगा थ्री, और परसेंटेज क्यों भूलोगे उसकी भी मैं आपको कंडीशन बता दूंगा। ए इंटू क्या है थ्री, ए इंटू थ्री, यहां पे बताता हूं क्यों परसेंटेज भूलोगे आप। यहां पे देखो, यहां पे क्या कह रहा है, ए का थ्री परसेंट, यहां पे देखो ए का का मतलब या ऑफ का मतलब इंटू थ्री, थ्री आपने लिखा, परसेंटेज हटा के नीचे क्या लिखते हो सौ, यही तो होता है क्वेश्चन। चलो आगे बात, और बी का बी का छह परसेंट का योग, मतलब ए और बी का, बी का क्या क्या, और जो इसने कहा बी, बी से बी, एक काम करो, बी का होगा यहां ऑफ लिख लेना, ठीक है, ऑफ, और बी का छह परसेंट, यहां पे आपका बी है, का या ऑफ का मतलब क्या है, गुणा छह परसेंट, छह ये लिखा, परसेंटेज हटा के नीचे सौ, इन दोनों का योग मतलब कि सम जो है, इन दोनों का क्या है, सम जो है वो किसके बराबर है, वो है आपके ए के चार परसेंट, ए का कितना चार परसेंट, का या ऑफ का मतलब गुणा चार, परसेंटेज हटा के नीचे सौ, और बी के छह परसेंट मतलब कि यहां पे बी के छह परसेंट, यहां पे आपका बी का छह परसेंट, का या ऑफ का मतलब गुणा, परसेंटेज हटा के नीचे सौ, और इसके किसके, इसके योग के किसके बराबर, चार बटे पांच के बराबर, किसके, चार बटे पांच के बराबर है। तो देखो आपका दोनों में बेस सेम है, देखो इधर भी सौ है, इधर भी सौ है, तो देखो इससे आपका क्या होगा, ये बनेगा आपका थ्री ए प्लस आपका सिक्स बी। जब बेस सेम हो ना, जब बेस सेम हो तो एक बेस बना लो, और देखो इधर भी बेस सेम है तो क्या बनाएगा आपका चार ए बनेगा, और इधर आपका सिक्स, इधर आपका क्या प्लस सिक्स बी बनेगा, सिक्स बी बनेगा अपॉन हंड्रेड, और इंटू क्या होगा, इंटू आपका फोर बाई फाइव होगा। देखो यहां से सौ से ये सौ कट जाएगा, इसलिए मैंने बताया परसेंटेज में सौ को भूल जाओ, ये सारा काम करने की जरूरत नहीं, सौ भूल जाओ, सिर्फ आप लैंग्वेज पे ध्यान दो क्वेश्चन के। देखो क्या कह रहा है, इसने कहा ए के तीन परसेंट का या ऑफ का मतलब गुना, तो ए गुना तीन हुआ, ठीक है। आगे देखो क्या कहा, बी का छह परसेंट, बी आपका ये रहा, ये रहा आपका बी, का या ऑफ का मतलब आपका गुना छह, परसेंटेज को भूल जाओ, इन दोनों का जो योग है, इन दोनों का जो सम है, इन दोनों का जो है सम जो है वो किसके बराबर कहा इसने, इन दोनों का सम क्या है, ए के चार परसेंट, आगे वाली लाइन में ए का चार परसेंट, परसेंटेज भूल जाओ, का या ऑफ का मतलब गुना। चलो जी आगे कहा बी के छह परसेंट, देखो बी का या ऑफ का मतलब गुना कितना छह। चलो जी योग का, योग का मतलब क्या है आपका दोनों का जोड़, दोनों का क्या है, दोनों का जोड़, इनका भी जोड़ और इनका भी जोड़, बराबर कब है, बराबर आपका क्या है, आपका क्या है, इसने कहा ए के चार परसेंट के बी के चार परसेंट का जो योग है, योग का क्या है चार बटे कौन सा है, योग का कितना पार्ट है आपका फोर बाई फाइव, कितना पार्ट है फोर बाई फाइव पार्ट है। तो ये आपके किसके बराबर है, पहली वाली जो आपकी इक्वेशन है ये इसके जो है, ये आपकी जो है आपका ए के चार परसेंट के बी के छह परसेंट के योग का चार बटे पांच है। तो आप ऐसे बना लोगे। अब देखो चीजें जो जो चीज आपको करनी है, करना क्या है, ठीक है, यहां से देखो आपको करना क्या है। देखो ये सबसे नीचे जो नंबर है ना, ये भाग में इधर जाके गुणा में जाएगा, तो ये आपका आएगा इधर फाइव, ब्रैकेट में देखो क्या होगा, तीन की ए में गुणा करी थ्री ए बना, और यहां पे प्लस आपका क्या बना, यहां पे सिक्स बी बन गया। चलो जी ऐसे इधर देखो यहां पे क्या आपका चार की ए से करी चार ए बना, और यहां पे आपका छह बी बना, और यहां पे आपका क्या बना, यहां पे आपका बन गया आपका क्या, यहां पे आपका आ रहा चार, यहां पे आपका चार आ रहा। यहां से ए और ए और बी का रेशो निकाल लो सबसे बेटर। यहां से देखो आप देखो पांच की गुणा करोगे तो क्या बना आपका, पांच के अंदर गुणा करो पांच तिया क्या बना, पांच तिया पंद्रह है, पांच के अंदर करोगे पांच छंग आपका क्या बना, पांच छंग तीस बी बना, चार की इसमें गुणा करो सारे में, चार चौक सोलह ए बना, चार की छह से करी चार छिंग क्या बना, ये आपका सोलह ए बना, और ये आपका क्या बना, चार चार छिंग चौबीस बी बना। याद रखना ए वाले एक तरफ ले आओ, बी वाले एक तरफ ले आओ और यहां से रेशो बना लो। देखो यहां पे क्या है, ये पंद्रह ए है और ये सोलह है, तो ए वाले इधर ले जाओ, बी वाले इधर ले आओ, तो यहां पे क्या था आपका थर्टी बी था ये, और देखो ये आपका बी प्लस का इधर जाके माइनस का ट्वेंटी फोर बी हुआ, और देखो यहां पे ऑलरेडी आपका सोलह ए है ही, और देखो यहां से देखो ए वाले इधर ले जाओ, ये प्लस का जिसके सामने कोई सिंबल नहीं प्लस का इधर जाके आपका माइनस बना पंद्रह ए, क्या बना आपका बन। यहां पे थोड़ा सा टाइम तो क्वेश्चन में लगेगा। यहां से देखो आपका क्या बना, तीस में से चौबीस गया, छह भी बचा, और यहां पे आपका क्या बचा, पंद्रह में सोलह गया, सिंगल ए, ए बी वाले एक तरफ ले आओ, तो यहां पे ए यहां ले आओ, और इसके नीचे क्या चला जाएगा, इधर जाके बी, तो यहां पे जो है कुछ नहीं तो एक मान लो, तो यहां से देखो जिसके नीचे कुछ नहीं वो एक, तो ए बी का रेशो क्या हुआ, ए बी का रेशो एक छह एक, क्या हो गया, ए बी का रेशो आपका क्या हुआ छह एक। तो आपसे किसका रेशो पूछा है, आपसे रेशो पूछ रहा है A plus B, A plus B और ए माइनस बी का रेशो पूछ रहा है क्या होगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी का रेशो देखो क्या होगा। देखो यहां से ए की वैल्यू तो होगी आपकी छह और बी की वैल्यू होगी आपकी एक, तो यहां से देखो यहां से रेशो बना दो, रेशो यहां से देखो आप रेशो बनाओगे किसका, A plus B, A plus B और किसका रेशो पूछा है, ए माइनस बी का रेशो पूछा है। तो यहां से देखो ए की वैल्यू क्या आई आपकी, देखो यहां से ए की वैल्यू आपकी आई छह, तो यहां पे आपने छह रखा और बी की वैल्यू वन, इनकी वैल्यू रख दो और कुछ नहीं करना, और यहां पे छह माइनस वन करा, छह और एक क्या बना आपका सात बना, और छह में से एक गया आपका क्या बचा, छह में से एक गया पांच, तो रेशो क्या बन के रेडी हुआ सात पांच, क्या बन के रेडी हुआ सात पांच। पूरा क्वेश्चन बेसिक से लगा दिया, उम्मीद है समझ में आ गया होगा, क्लियर है। चलो जी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन काउंटिंग फिगर का क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे बताओ क्या बनेगा, काउंट करके बताओ, इसमें काउंट करके आपको बताना है दी गई आकृति में कितने त्रिकोण हैं, कितने ट्रायंगल आपको इसमें नजर आ रहे हैं, बताएं जी इसका आंसर क्या होगा। चलें, याद रखना एग्जामिनर आपको बेसिक फिगर में उलझाता है, फंसाता बेसिक फिगर में है। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। चलो जी मैं बात करूंगा सिर्फ बेसिक फिगर की। अगर मैं बेसिक फिगर की बात करूं, ये आपकी एक बेसिक फिगर है, ये वाली जो मैं आपकी बना रहा हूं बेसिक फिगर है। अब देखो जब भी ऐसी बेसिक फिगर आती है, करने का तरीका क्या है, इसमें नंबर डालो और नंबर डालने के बाद सारे नंबरों को आपस में जोड़ लो। नंबर डाला और सारे नंबरों को आपस में जोड़ोगे, एक और दो तीन, तीन और तीन क्या बना छह। तो इस बेसिक फिगर से, सारे बेसिक फिगर से कितने ट्रायंगल बने, यहां से ट्रायंगल बने छह। अब पूरी बेसिक फिगर की बात करूं अगर मैं, चलो जी एक बेसिक फिगर सबसे बड़ी ये भी तो है आपके पास, एक बेसिक फिगर आपके पास ये वाली बड़ी वाली भी तो है।
ये बेसिक फिगर ये भी तो है, इसमें भी करने का तरीका क्या है, नंबर डालो और आपस में जोड़ दो, एक दो तीन चार, सारों को आपस में जोड़ दो, सारों को आपस में जोड़ लो। चलो जी यहां से देखो कितने बने, चार और तीन सात, सात और दो नौ और एक दस, कितने इस वाले ट्राई, इससे कितने ट्रायंगल बने, यहां से दस ट्रायंगल बने। देखो दोनों को आपस में जोड़ के बताओ कितने ट्रायंगल हो गए, दस और छह आपका सोलह, कितना ट्रायंगल सोलह। बेसिक फिगर याद रखना, बेसिक फिगर आपको अच्छे से अगर आती है ना तो काउंटिंग फिगर का क्वेश्चन हो ही नहीं सकता कि आप छोड़ के आ जाओ। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है आपका क्या है, मैथमेटिकल ऑपरेशन से क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे बताओ क्या बनेगा। देखो क्या कह रहा है, इसने कहा निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लेने पर दी गई समीकरण संतुष्ट होगी। कहने का मतलब यह है कि आपको स्टार की जगह आप कौन सा ऑप्शन लोगे, ऑप्शन का मतलब कौन से सिंबल यहां पे रखोगे स्टार की जगह जिससे इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए, समीकरण संतुष्ट हो जाए। समीकरण संतुष्ट का मतलब क्या होता है, समीकरण संतुष्ट का मतलब होता है लेफ्ट हैंड साइड और right hand side same same number बनना चाहिए, दोनों साइड बराबर के, दोनों साइड अगर नंबर बराबर आ रहे हैं, दोनों सेम आ रहे हैं तो इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, अदरवाइज अदरवाइज इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं होगी। बताएं जी इसका आंसर आपका क्या बनेगा, बताएं सोलह का आंसर क्या होगा, option number A B C D. चलें जी याद रखना जब भी आपका जो है मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन होता है ऑप्शन से ज्यादातर बनता है, और जब भी मैथमेटिकल ऑपरेशन का क्वेश्चन आप ऑप्शन से बनाओ तो आपका ध्यान सिर्फ एक रूल पे जाना चाहिए, उस रूल का नाम है गोल्डन रूल। और गोल्डन रूल क्या कहता है, गोल्डन रूल है डिवाइड वाला रूल। मतलब कि ये रूल आपसे ये कहता है, आपसे ये बताने की कोशिश करता है, अगर आपका कभी एक ऐसा नंबर लिख रहा हो डिवाइड वाले आपके दो आसपास के नंबर ऐसे हो तो ये नंबर इससे पूरा पूरा कट होना चाहिए, मतलब कि रिमाइंडर आपका शेषफल आपका जीरो आना चाहिए, पांच पूरे पच्चीस पूरा पूरा। अगर वो पूरा पूरा नहीं कटता तो वो आपका आंसर नहीं होगा। सो, सबसे पहले आप जो है गोल्डन रूल पे चलते हैं, डिवाइड वाले पे। यहां देखो सिंबल पकड़ो आप कौन से वाला, डिवाइड वाला सिंबल। यहां से देखो आपका, देखो यहां से मुझे बताओ, यहां पे दूसरे नंबर पर आपका क्या है, पहला दूसरा, लास्ट से दूसरे नंबर पर आपका क्या है, डिवाइड का सिंबल है। आप मुझे डिवाइड के सिंबल में यह बताओ, क्या तेरह के पहाड़े में ग्यारह आता है क्या, क्या तेरह से ग्यारह कट जाएगा क्या? आप कहोगे नहीं कटेगा, जो नहीं कट रहा उसका मतलब वो आपका ऑप्शन हो ही नहीं सकता। चलो जी आगे चेक करता हूं, दूसरे वाला चेक करते हैं। डिवाइड का सिंबल सबसे पहले लगाओगे, अगर यहां पे आपने डिवाइड का सिंबल लगाया तो क्या ये दोनों नंबर एक दूसरे से कट रहे हैं क्या पूरा पूरा? क्या 35 के टेबल में 57 आता है क्या? आप कहोगे सर नहीं आता, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं आएगा। चलो जी आगे बात करते हैं। चलो अगर मैं बात करूं, देखो यहां से, यहां से मैं बात करता हूं, देखो ये अभी मैंने बात कर चुका, लास्ट से दूसरे वाला, लास्ट से दूसरे वाला इसमें बात कर चुका। जब इस वाले से नहीं बन रहा तो आपका क्या है, आपका इस वाले से भी नहीं बनेगा, तो बचा क्या आपका एक ही बच गया, यही आंसर होगा। और देख लो इस वाले से भी बनेगा या नहीं बनेगा। देखो यहां से, यहां से देखो डिवाइड का सिंबल कहां है, एक दो तीन, तीसरे स्टार पर डिवाइड का सिंबल, एक दो तीन, तीसरा स्टार ये रहा है, यहां पे डिवाइड का सिंबल लगाओगे क्या ग्यारह से ये पूरा पूरा कटता है नहीं कटता? बिल्कुल कटेगा। तो देखो ऑप्शन से ही क्वेश्चन, गोल्डन रूल जो है ना डिवाइड वाला, उससे क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। अब करने की भी कोशिश कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, चेक भी कर लो। चलो करते हैं। आपको करना क्या है, डी ऑप्शन लेना है। क्या डी ऑप्शन अगर मैं लूं यहां से, चलो मैंने तीन ऑप्शन हटा दिए, डी ऑप्शन अगर आप लोगे तो यहां देखो आपको करना क्या है। सबसे पहले देखो क्या है आपका 57 57, पहले स्टार की जगह आपको लेना है प्लस प्लस लिया, 35 दूसरे स्टार की जगह आपको लेना माइनस माइनस लिया, आगे आपका 44, तीसरे स्टार की जगह आपको लेना डिवाइड डिवाइड लिया 11, इसके बाद आपका चौथे स्टार की जगह इंटू है इंटू लिया, इसके बाद 13 और इजिकल टू आपका 14। अब बोडोमास का रूल लगता है, बोडोमास का रूल कहता है सबसे पहले आपको करना है डिवाइड, डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई, फिर प्लस, फिर माइनस, ठीक है। ऊपर से नीचे की तरफ चलोगे तो देखो सबसे पहले डिवाइड करोगे तो देखो डिवाइड करेंगे, देखो 11 से काटा 11 चौक 44, डिवाइड के बाद क्या करते हो दूसरे नंबर पे मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई इसकी करोगे तेरह की चार से, तेरह चौका बावन, तो इन तीन नंबर से एक जो है सिंगल नंबर बन के रेडी हुआ 52। आगे देखते हैं यहाँ पे क्या था आपका 57 था, इसके बाद प्लस आपका 35 था और माइनस आपका क्या रेडी हुआ तीन नंबर से 52 और इधर आपका 40 बनना चाहिए। चलो जी इन दोनों नंबरों को ऐड करते हैं, देखो प्लस है सिंबल, सात पांच बारह का दो बना एक कैरी, पांच और तीन आठ, आठ चार आपका क्या बना, आठ चार आपका बना बारह, एक सौ बाईस माइनस फिफ्टी टू बना। यहां पे आपका देखो, यहां से देखो एक सेकंड, सात पांच बारह का दो एक कैरी, पांच और तीन आठ और एक नौ बना और यहां से आपका 52 और इजिकल टू आपका क्या बन रहा है, इधर आपका 40 बन रहा है। अब माइनस करते हैं, यहां से देखो दो में से दो गया जीरो, नौ में से पांच गया चार, देखो यहां भी 40 आ रहा है और इधर भी 40 बन रहा है, दोनों साइड बराबर आ जाएंगी, इसका मतलब करेक्ट आंसर क्या होगा वो ही होगा। गोल्डन रूल पे अप्रोच रखनी है बस आपको। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 डाइस वाला क्वेश्चन है, ध्यान से क्वेश्चन को देखो और बनाने की कोशिश करो। यहां से देखो मैं थोड़ा सा लार्ज कर देता हूं, इसने कहा क्या है, ठीक है, अभी पहले मेरी बात सुन लो। इसने कहा उस पासे का चयन करें जो दी गई सीटों के रेखा के अनुदिश मोड़कर बनाया जा सकता है। यह कहना आपसे यह चाह रहा है आपके सामने क्लोज डाइस है और इस क्लोज डाइस से, सॉरी आपके सामने एक ओपन डाइस है, ये आपका कौन सा डाइस है, ये आपका ओपन डाइस है और इस ओपन डाइस से आपको बताना है कौन सा क्लोज डाइस बन सकता है। ओपन डाइस से आपको क्लोज डाइस बनाना है, खुले पासा से बंद पासा आपको मुझे बताना है कौन सा बनेगा। मैं लार्ज या जूम कर देता हूं, कोई दिक्कत नहीं, जूम कर लेते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जूम हमने कर लिया, चलो जी जूम हमने कर लिया, आपको बताओ इसका आंसर क्या होगा। चलिए जी क्वेश्चन को बेसिक से बताएं, इसका आंसर आपका क्या बनेगा, कौन सा डाइस बनेगा इस ओपन ओपन डाइस से कौन सा क्लोज वाला डाइस बनेगा। याद रखना कभी भी आपके ऐसे चार बॉक्स बन रहे हो, कितने बॉक्स, चार, एक दो तीन चार, तो याद रखना एक दो तीन चार, तो याद रखना पहले बॉक्स का अपोजिट वाला बॉक्स होता है तीसरे वाला, पहले का अपोजिट कौन सा बॉक्स होगा तीसरे वाला, और दूसरे का अपोजिट बॉक्स होता है चौथे वाला। तो देखो इसमें भी आपके चार बॉक्स बन रहे हैं। यहां से सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको क्या अपोजिट नंबर ज्ञात कर लो सबसे पहले। देखो ये आपका क्या है, ये आपका बन रहा है आपका चार बॉक्स वाला।
तो देखो इस पहले बॉक्स का अपोजिट कौन सा होगा, तीसरे वाला, और इस दूसरे वाले बॉक्स का अपोजिट चौथे वाला, और जो एक चीज जो बच गए हैं वे एक दूसरे के अपोजिट, इसका मतलब ये वाले अपोजिट होंगे ऐसे, ठीक है। जैसे इसमें करा सेम वही है। देखो इसका मतलब क्या हुआ, छह का अपोजिट नंबर क्या है, छह का अपोजिट नंबर चार और चार का अपोजिट छह, एक दूसरे के अपोजिट है। देखा जाए एक और दो, यहां पे देखो एक और दो एक दूसरे के क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। चलो जी ऐसे देखा जाए आपका पांच और तीन यहां भी एक दूसरे के अपोजिट है। अपोजिट नंबर जैसे निकालोगे ऐसी क्वेश्चन सोल्व होगा। बस मेरी बात थोड़ी सी ध्यान से रखना, ध्यान से सुनना, याद रखना कभी भी किसी क्लोज डाइस में दो अपोजिट दो अपोजिट नंबर या दो अपोजिट सरफेस एक साथ नहीं दिखाई देंगी। याद रखना किसी भी डाइस में आपका जो मैं बात कर रहा हूं क्लोज डाइस, मतलब कि बंद पासे में कभी भी, नोट डाउन कर लो, बंद पासे में कभी भी दो आपकी जो है, जो आपकी अपोजिट सरफेस, आपके अपोजिट नंबर एक साथ नहीं दिखेंगे। अगर दो अपोजिट नंबर एक साथ आ रहे हैं इसका मतलब वो डाइस आपका रॉन्ग है। चलो जी पहला वाला चेक करता हूं। यहां से देखो आपका एक नंबर दिया है दो, आप चेक करो क्या इस दो का अपोजिट नंबर इस डाइस में है। अगर डाइस में मिल गया तो ये आपका जो है आपका डाइस रोंग होगा, ये बनेगा ही नहीं। देखा जाए दो का अपोजिट नंबर क्या है एक, और यहां पे दो का अपोजिट नंबर एक दिया है, और अभी मैंने आपको बताया एक क्लोज डाइस मतलब कि बंद पासे में कभी भी दो अपोजिट नंबर एक साथ नहीं होंगे। चलो जी आगे चेक करता हूं, सी वाला चेक करो। यहां से देखो आपका एक है और दो भी दिया है, दोनों एक दूसरे के अपोजिट है और एक दूसरे के अपोजिट नंबर एक डाइस में आ नहीं सकते। चलो जी आगे बात करता हूं, देखो इसमें क्या दिया पांच, और देखो पांच का अपोजिट नंबर क्या है, पांच का अपोजिट नंबर तीन, और देखो एक दूसरे के अपोजिट नंबर है और एक दूसरे के अपोजिट नंबर से कभी भी कोई क्लोज डाइस बन नहीं सकता। तो क्या बचा, बी बचा, बी होगा इसका आंसर, चाहे चेक भी कर लो। यहां से देखो क्या नंबर आपका फोर नंबर, देखो फोर का अपोजिट नंबर देखो क्या था, फोर का अपोजिट नंबर छह, क्या पूरे इस डाइस में छह दिख रहा है कहीं? आप कहोगे सर नहीं दिख रहा। चलो जी अगला नंबर तीन, तीन का अपोजिट नंबर हमने क्या निकाला, तीन का अपोजिट हमने निकाला पांच, क्या इस पूरे क्लोज डाइस में कहीं पांच है? आप कहोगे सर नहीं, इसका मतलब ये भी कर दो, दो का अपोजिट नंबर हमने निकाला एक, क्या इस पूरे डाइस में एक है? नहीं। तो यहां पे जो है तीनों जो सरफेस है अलग अलग है, कोई सा आपका जो है अपोजिट नहीं दिया, इसका मतलब करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर बी होगा। चले जी नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो और बनाने की कोशिश करना। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। इसने कहा दिए गए वैन आरेख में वृत्त जो है खिलाड़ियों को, वृत्त जो है सर्कल वाली जो आपकी शेप है वो आपके खिलाड़ियों को डिनोट करती है, खिलाड़ियों के बारे में बताती है। मैं इधर लेता हूं, यहां पे ये जो सर्कल है इसका सर्कल का मतलब है प्लेयर से, किससे? सर्कल का मतलब जो है प्लेयर्स से है, सर्कल का मतलब प्लेयर से है। आगे कहा त्रिकोण मतलब कि जो ट्राइंगल जो है, ट्राइंगल किसको डिनोट कर रहा है? ट्राइंगल डिनोट कर रहा है आपका स्नातक मतलब कि ग्रेजुएट को।
ट्रायंगल डिनोट कर रहा है आपका ग्रेजुएट को, किसको? ग्रेजुएट को। आगे कहा है आयत जो है आपका राइट एंगल जो है किसको? प्रबंधक मतलब कि मैनेजर को डिनोट करता है। आपका ये आपका आयत जो है, जो राइट एंगल वाली फिगर है, ये आपको मैनेजर को बताती है। अब देखो पूछ क्या रहा है, ध्यान से देखो पूछ क्या रहा है। आपसे पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र स्नातक खिलाड़ी को दर्शाता है। ऐसा कौन सा फील्ड है जो आपका जो है किसको दर्शाता है? आपका जो है ग्रेजुएट को, और ग्रेजुएट के साथ साथ प्लेयर को भी दर्शाता है। जबकि इसने कहा, जबकि इसने कहा जो प्रबंधक को नहीं दर्शाता, आपका जो है आपका मैनेजर को नहीं बताता। आपको वो आपको बताना है वो ऐसा कौन सा फील्ड है, कितने ऐसे फील्ड है, ठीक है। निम्नलिखित में से कितने ऐसे बंदे हैं जो आपके जो है ग्रेजुएट और प्लेयर तो हैं, ग्रेजुएट और प्लेयर तो हैं, लेकिन मैनेजर ना हो। इस पूरी फिगर में आपको क्या काम करना है, आपको एक ऐसा नंबर दिया, ऐसा नंबर निकालना है जो आपका सर्कल और आपके ट्रायंगल में आए, जो आपके सर्कल और ट्रायंगल में आए और आपके जो है वो आपका राइट एंगल फिगर में नहीं आना चाहिए। राइट एंगल फिगर में जैसे ही आएगा तो वो मैनेजर बन जाएगा और मैनेजर होने नहीं चाहिए। अब देखो क्वेश्चन को लार्ज कर लेते हैं, यहां सॉरी जूम कर लेते हैं। अब देखो यहां से आपको क्या लेना है, आपको वो नंबर बताना है जो आपका ट्रायंगल में और सर्कल में आ रहा हो। देखो एकमात्र ऐसा नंबर देखो, देखो यहां से मैं बनाता हूं, एक सेकंड एक सेकंड, यहां से बताओ इसका आंसर क्या बनेगा। यहां से हम ध्यान से देखो, ध्यान से बनाएंगे, एक सेकंड, चलो इसे ऊपर कर लेता हूं, यहां कर लेते हैं। चलो जी यहां से देखो, आप मुझे बताओ यहां से एक देखो ये आपका क्या है, ये आपका जो है ट्रायंगल वाला फेस हो गया, ये ट्रायंगल वाली सरफेस हो गई, ये आपका, ये आपका सर्कल हो गया। तो ऐसा एकमात्र नंबर मुझे बताओ जो ट्रायंगल और सर्कल दोनों में आ रहा हो और आपका राइट एंगल में नहीं आना चाहिए। तो एकमात्र नंबर यहां पे देखा जाए, एकमात्र नंबर दो एक ऐसा है, ये दो नंबर जो है ये आपका ट्रायंगल में भी आ रहा है और ये आपका सर्कल में भी आ रहा है, लेकिन ये जो है आपका आयत मतलब कि राइट एंगल में नहीं आ रहा। इसका मतलब कौन होंगे, कितने बंदे होंगे, दो बंदे होंगे। ऑप्शन नंबर क्या है, डी आपका करेक्ट आंसर है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलो जी इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, इसका आंसर मुझे बताओ, इसका आंसर क्या बनेगा। स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन करने का तरीका, एक एक स्टेटमेंट पढ़ो और बनाने की कोशिश करो। देखो बनाते क्या है, सबसे पहले देखो स्टेटमेंट पॉजिटिव है या नेगेटिव। यहां से देखो आप मुझे इसमें बताओ, पहली स्टेटमेंट है सभी शू बूट है, क्या इस पूरी स्टेटमेंट में कहीं पर भी आपका जो है नो या नहीं वर्ड है? आपके को सर कोई सी में नहीं है। इसका मतलब क्या है, स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट क्या हुई आपकी पॉजिटिव। क्या स्टेटमेंट है, पॉजिटिव। दूसरी स्टेटमेंट चेक करूं, उसमें भी कहीं पर नो या नहीं नहीं है, इसका मतलब ये भी पॉजिटिव है। तीसरी वाली में भी आपका नो या नहीं है, जो है आपका कहीं भी नहीं दिया, इसका मतलब तीनों स्टेटमेंट पॉजिटिव है। और याद रखना जब भी आपकी स्टेटमेंट पॉजिटिव होंगी कभी भी कंक्लूजन या आपका निष्कर्ष कभी भी नेगेटिव नहीं बन सकता। तो अगर देखा जाए पहले सबसे पहले एक जो है कंक्लूजन तो आपको देखते रॉन्ग मिल जाएगा। देखो आपका दूसरा जो कंक्लूजन है आपका निष्कर्ष इसमें नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये नेगेटिव है। और कभी भी पॉजिटिव कभी भी पॉजिटिव स्टेटमेंट से नेगेटिव कंक्लूजन नहीं बन सकते। तो पहला तो देखते ही आपका रॉन्ग हो गया। अब देखो एक एक क्या काम करो, एक एक लाइन पढ़ो और डायग्राम बनाओ। इसने कहा सभी शू क्या है आपके बूट हैं। तो देखो सबसे पहले किस कौन सा वर्ड है, शू। तो इसका मतलब ये आपने डायग्राम बनाया शूज का, ये आपका शू का डायग्राम बनाया। और याद रखना जिसके भी साथ सभी या ऑल वर्ड जुड़ा हो उसके बाद ये वाला डायग्राम आपने बनाया शूज का, ये वाला बना। याद रखना जब जब भी किसी के साथ ऑल या सभी वर्ड जुड़ा हो उसके बाद वाला जो वर्ड आता है, देखो इससे बाद ऑल वाले के बाद वाला वर्ड बूट, तो इसके बाद जो वर्ड आएगा उसका डायग्राम इस ऑल वाले के ऊपर। इसका मतलब क्या है, बूट का डायग्राम किसके, इस शू के ऊपर बनेगा, ठीक है। तो बूट का डायग्राम किसके ऊपर, इस शू के ऊपर बना, ये बूट का डायग्राम बना। चलो जी आगे बात करते हैं। आगे कहा सभी बूट जो है क्या है, हील्स। देखो बूट वाला डायग्राम ये रहा और ऑल के बाद जो वर्ड आता है सभी के बाद वर्ड आ रहा है हील्स, तो हील्स का डायग्राम इस बोट के किसके, इसके बूट के ऊपर। तो बूट के ऊपर किसका डायग्राम हुआ, ये डायग्राम बनाया आपने हील्स का। चलो जी आगे बात करते हैं। आगे कहा कुछ स्लीपर जो हैं, देखो कुछ स्लीपर शूज हैं, मतलब कि आपका जो है शूज और स्लीपर, ये आपका जो है शूज, ये शूज है और शूज और स्लीपर के बीच ये वाला रिलेशन बन रहा है आपका सम वाला। तो देखो यहां से क्या काम करोगे, यहां से माना ये वाला आपका फिगर हुआ शूज वाला और ये आपका स्लीपर, ये वाला स्लीपर हुआ, ये शूज हुआ, तो इनके बीच ये वाला सम वाला रिलेशन कट कर रहा है। चलो जी अब चेक कर लेते हैं यहां से। देखो पहली स्टेटमेंट क्या कह रही है, पहली स्टेटमेंट कह रही है सभी शू जो है हील्स हैं। देखो शूज वाला डायग्राम क्या है, ये रहा, सबसे पहले शूज वाले का जिक्र हुआ ये रहा, हिल्स वाला डायग्राम ये रहा। आप जो है अंदर वाले डायग्राम से बाहर वाले डायग्राम की तरफ जा रहे हो और याद रखना जब भी अंदर वाले डायग्राम से बाहर वाले डायग्राम की तरफ जाओगे तो आप वर्ड यूज करोगे ऑल, तो आप बिल्कुल बोल सकते हो सभी शू हिल्स है, करेक्ट है ये वाली स्टेटमेंट। चलो जी दूसरी वाली चेक करते हैं। आगे कहा सभी शू जो है स्लीपर हैं। देखो आपका शू वाला डायग्राम ये रहा और स्लीपर वाला ये रहा, और जबकि शू और स्लीपर कैसे वाला डायग्राम बना रहे हैं, ये देखो ये ऐसे बीच में से कट करने वाला, मतलब कि सम वाला रिलेशन बना रहे हैं, ना कि ओल वाला। तो ये वाले ही आपकी रोंग। आपका जो है 19 का क्या बना ए, 19 का आपकी एक ही कंक्लूजन करेक्ट है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलो जी आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने डायरेक्शन वाला क्वेश्चन है। एक एक स्टेप पढ़ोगे और डायरेक्शन वाले क्वेश्चन में डायग्राम बनता है और डायग्राम से क्वेश्चन बनाओगे। चलो जी देखो क्या कह रहा है, इसने कहा कार्तिक ने एक मोल से चलना शुरू किया, सबसे पहले वह उत्तर दिशा की ओर आठ किलोमीटर चलता है। एक एक लाइन पढ़ो, डायग्राम बनाओ, मेरे साथ साथ बनाओ। इसने कहा कार्तिक ने एक मोल से चलना शुरू किया और सबसे पहले उत्तर दिशा की ओर आठ किलोमीटर चलता है। याद रखना बेसिक डायग्राम में ऊपर की साइड उत्तर, इधर आपका दक्षिण, इधर आपका पूर्व, इधर आपका पश्चिम। तो ऊपर की साइड कौन जा रहा है? कार्तिक जा रहा है। मान लिया ये ये मोल है, मान लिया ये मोल है, ये आपका मोल है, ठीक है जी। अब देखो यहां से कार्तिक कहां गया? ऊपर की साइड, नॉर्थ की साइड, कितना गया? आठ किलोमीटर। ये माना कार्तिक गया आपका यहां पे, मान लिया कार्तिक गया यहां से यहां आपका कितना गया? आठ किलोमीटर गया। कितना गया कार्तिक? यहां से गया आठ किलोमीटर। चलो जी आगे बात करते हैं। आगे कह रहा है, इसने कहा वहां से वह दाईं ओर मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है। देखो जब भी लेफ्ट या राइट टर्न लेना हो तो लेफ्ट हैंड का कंसेप्ट आपको याद है। लेफ्ट हैंड की मिडिल फिंगर जिधर वो देख रहा है उधर रखो और हथेली राइट, नाखून लेफ्ट। देखो कहां जा रहा है, ऊपर की तरफ देख रहा है तो लेफ्ट हैंड ऐसे रखोगे। तो देखो लेफ्ट हैंड की मिडिल फिंगर उधर ही है ना जिधर ये देख रहा है, ऊपर जिधर जा रहा है। तो देखो यहां से आप इसने क्या लिया, यहां से इसने जो है यहां से वह दाईं ओर मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है। यहां से इसने राइट टर्न लिया और राइट का मतलब हथेली की साइड। इसका मतलब आप डायग्राम इधर बना लो, थोड़ा सा थोड़ा सा डायग्राम इधर बना लो। ये आपका मोल हुआ और यहां से ये गया आपका आठ किलोमीटर। कितना गया? आठ किलोमीटर। और यहां से इसने एक राइट टर्न लिया, राइट का मतलब हथेली की साइड, यहां से यहां से इसने एक टर्न लिया, कितने टर्न का? यहां पे इसने एक टर्न लिया और दूरी चली इसने कितनी? तीन किलोमीटर। आगे बात करते हैं, चलो जी ये मान लिया आपका तीन चला। आगे इसने कहा, आगे ये कह रहा उसके उपरांत फिर से उसने एक राइट टर्न लिया और पांच किलोमीटर चलता है। इसके बाद फिर से इसने एक राइट टर्न लिया और पांच किलोमीटर चलता है। चलो जी पांच किलोमीटर, यहां से देखो राइट टर्न मतलब कि नीचे की साइड, नीचे की साइड गया और यहां से इसने पांच किलोमीटर चला। मान लिया यहां तक ये चला कितना? पांच। यहां तक ये कितना चला? पांच चला। चलो जी इसके बाद बात करते हैं। इसके बाद इसने क्या कहा, इसके बाद ये कह रहा है इसके बाद फिर से वह राइट टर्न लेता है और सात किलोमीटर जाता है। इसके बाद फिर से इसने राइट टर्न लिया, राइट का मतलब हथेली की साइड, मतलब कि यहां से देखो राइट टर्न लेके देखो यहां पे जा रहा है ये, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक दूरी कितनी है, यहां से यहां तक दूरी है सात, यहां से यहां तक दूरी कितनी है? सात किलोमीटर गया। अब आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे ये पूछना ये चाह रहा है कि मोल से कार्तिक के अंतिम स्थान की दूरी क्या है। मोल से जो है कार्तिक की अंतिम स्थान की दूरी, देखो मोल ये रहा और अंतिम स्थान ये रहा, तो यहां से ये वाली डिस्टेंस आपको बतानी, ये वाली डिस्टेंस आपकी कितनी होगी। ध्यान से देखो, आप मुझे बताओ, देखो ऊपर वाली फिगर अगर आप देखोगे आयत बन रहा है राइट एंगल। अगर आप मुझे ये बताओ, जब आपकी देखो ये, जब आपकी ये तीन है तो ये भी आपकी क्या बनी, तीन बनी, ठीक है। देखो ये पांच है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है, तो देखो अगर ये पांच है तो या, ये वाली भी आपकी क्या बनी, ये वाली भी पांच बनी, ठीक है। तो देखो अगर ये यहां से यहां तक आठ थी और ऊपर वाली पांच है, इसका मतलब ये क्या बनी, ये बनी आपकी तीन बनी, ये क्या बनी आपकी तीन बनी। चलो जी यहां से देखा जाए, अगर देखा जाए यहां से यहां तक, यहां से यहां तक सात थी, तो ये अगर तीन है तो ये आपकी क्या हुई, ये वाली चार हुई। तो देखो ये आपकी बनके ये रेडी हो गया, ये आपका बनके ऐसे रेडी हुआ ये वाली फिगर। ध्यान से देखो ये वाली फिगर कैसे बन रही है, ये वाली फिगर ऐसे बन रही है, ऐसे बनके रेडी हो रही है। एक सेकंड, ये वाली फिगर आपकी जो है नीचे से ऐसे बनके रेडी हुई मोल वाली, कैसे बनके रेडी हो रही है, ये ऐसे बनके रेडी हो रही है। और देखो यहां पे ये तीन है और ये आपकी चार है, आपको ये वाली चाहिए, ये वाली दूरी चाहिए। तो देखो ये समको, ये कौन सा त्रिभुज बना, ये समकोण त्रिभुज बन रहा है। अगर आपने पेयर ट्रिपल सम पढ़े हैं ना, तो देखो ये चार होती है, तीन होती है, तो ये वाली आपकी जो है पांच होती है। पढ़ा है ना आपको, आपने पढ़ा है कर्ण का स्क्वायर। अगर देखा जाए इसे मैं ए मान लूं, इसे मैं आपका देखो क्या मानता हूं, इसे आप जो है कुछ भी नाम दे दो, ये ए हुआ, ये बी हुआ और ये सी हुआ। तो कर्ण का स्क्वायर मतलब कि ए सी का स्क्वायर किसके बराबर होता है, कर्ण का स्क्वायर होता है लंब का स्क्वायर मतलब कि परपेंडिकुलर, मतलब कि बीसी का स्क्वायर और प्लस बेस, बेस मतलब आधार का स्क्वायर मतलब कि ए बी का स्क्वायर। इस वाले को लगाओगे यहां से क्वेश्चन बन जाएगा। आपको एसी तो चाहिए, ये वाली तो चाहिए। देखो ए बीसी आपके पास क्या है, बीसी आपके पास तीन है, तो ये तीन का स्क्वायर करोगे। ए बी आपके पास क्या है चार, चार का स्क्वायर करोगे, तीन का स्क्वायर क्या होता है नौ, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह और नौ क्या हुआ पच्चीस। और देखो यहां से स्क्वायर है ना, स्क्वायर हटा के पच्चीस करोगे, किसका ट्वेंटी फाइव किसका वर्गमूल होता है पांच, तो यहां पे करेक्ट आंसर फाइव बनेगा। या आप डायरेक्ट पेयर याद होंगे तो डायरेक्ट बना दोगे, यहां से करेक्ट आंसर होगा पांच। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। चलें जी, इसके बाद आपको क्या याद रखना है, इसके बाद आपको याद रखना है SSC MAKER की टीम आपके लिए लेके आई है संकल्प बैच। इस वाले बैच में आपका ऑफर चल रहा है और ऑफर में ये ऑफर सीमित समय के लिए और ऑफर में ये वाला बैच आपको मात्र 500 में मिल रहा है। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और वहां से आप ये वाला बैच परचेस कर लें। आपके साथ ही साथ आपका सीआरपीएफ तकनीकी के लिए स्पेशल बैच लॉन्च किया जा चुका है। इस वाले बैच में भी ऑफर चल रहा है, ऑफर सीमित समय के लिए है और ऑफर में ये वाला बैच आपको मात्र दो सौ पचास रुपए मिल रहा है। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें और वहां से आप ये वाला बैच परचेस कर लें। आपका जो है सीआरपीएफ तकनीकी और ट्रेड्समैन के लिए स्पेशल बैच, SSC CGL के लिए आपका संकल्प बैच, एमटीएस और CHSL के लिए आपके शॉर्ट सिलेक्शन बैच लॉन्च किए जा चुके हैं। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करोगे और वहां से ये वाले बैच परचेस कर लें। साथ ही साथ आपका यूपी पुलिस के लिए एक स्पेशल बैच लॉन्च किया जा चुका है, बिल्कुल शून्य से शिखर वाला बैच है, बिल्कुल बेसिक से। और इस वाले बैच में भी ऑफर चल रहा है, ऑफर में ये वाला बैच आपको मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए मिल रहा है। करना क्या है, SSC MAKER ऐप डाउनलोड करें, वहां से ये वाला बैच परचेस कर लें। आपके डेली अजय सर की जो लाइव क्लास होती है, अजय सर की लाइव क्लास होती है आठ बजे। अजय सर चीजों को बिल्कुल बेसिक से, एक दिन मैथ एक दिन reasoning आपको जो है अल्टरनेटिव पढ़ाते हैं और ये भी बताते हैं एग्जाम में अप्रोच क्या रखनी चाहिए। तो आपको डेली जुड़ना है, अपने आपको किसके साथ जुड़ना है, डेली अपने अजय सर के साथ जुड़ना है। कितने बजे, आठ बजे।
यहां पे हमारे कुछ लिंक्स हैं, ये वाला लिंक हमारा Instagram का लिंक है, ठीक है, ये वाला फेसबुक का लिंक है, ये ट्विटर का लिंक है, ठीक है। आप इन लिंक पे क्लिक करके हमारे साथ जो है फेसबुक, Instagram, ट्विटर के माध्यम से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ ये आपका और हमारा जो है आपका अपना जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक है SSC MAKER परिवार का, आप इस लिंक पे क्लिक करके जो है टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। चलें जी, आज के लिए इतना ही, कल फिर सेम टाइम मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।